आज मैं Minecraft के अंदर एक न्यू सीरीज चालू करने वाला हूँ, जिसका हम लोग नाम रख देते हैं 123। मतलब आप लोग 123 लाइक इस वीडियो पर कर ही देना, क्योंकि इस जो सीरीज़ है इसमें हमारे बहुत ही ख़तरनाक गोल होने वाले हैं, जैसे कि बहुत ही अच्छा घर बनाना, उसके बाद एक आर्मर बनाना और फिर एंडर ड्रैगन को किल करना और बीदर को किल करके एक बहुत ही अच्छा बीकन बनाना। मतलब ये सारे गोल्स हम लोग सर्वाइवल में करने वाले हैं। तो खटाखट से मैं थोड़ी आगे निकल जाता हूँ, क्योंकि आज हम लोग को एक घर या फिर बेस तो बनाना ही पड़ेगा। तो अभी मैं निकल जाता हूँ बिना कुछ देर किए हुए लकड़ी माइन करने, क्योंकि पहला काम Minecraft में स्पॉन होते ही सबसे बेसिक काम जो होता है लकड़ी को माइन करना और उससे थोड़े बहुत टूल्स बनाना। तो लकड़ी के टूल्स बनाने के लिए माइनिंग तो करनी पड़ेगी ना, थोड़ी बहुत लकड़ियाँ ले लेते हैं। तो खटाखट से मैं लकड़ी माइन कर रहा हूँ। तो मेरे पास 3 4 5 लकड़ियाँ हो चुकी हैं। तो इतनी सब लेने के बाद देखो अभी हम लोग थोड़े बहुत प्लैंक्स बना लेते हैं, उसके बाद बना लेंगे थोड़े प्लैंक्स बना लेते हैं रुको, उसके बाद एक क्राफ्टिंग टेबल बना लेते हैं, थोड़ी स्टिक्स बना लेते हैं, जिससे हम लोग सवाल वगैरह बस सब कुछ बना सकें। पहले तो एक बना लेते हैं एक्स, फिर पिकैक्स बना लेंगे, सवाल बना लेंगे, शॉर्ट बना लेंगे। मतलब ये सारे टूल्स हम लोगों ने लकड़ी वाले बना लिए हैं। इतने सारे टूल्स बनाने के बाद मैं फिर से खटाखट से पेड़ को माइन करने लग जाता हूँ। एक पेड़ को माइन करता हूँ, फिर पिग आ जाता है तो उसको मैं मार देता हूँ, क्योंकि अभी मेरे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं था। तो इसको और मारना पड़ेगा, एक, एक और ख़त्म। इसको मारने के बाद मेरे को दिखा शहद। देखो यहाँ पे मक्खी घूम रही है, मतलब शहद है यहाँ पर देखो। तो उसमें साथ से कुछ अच्छा वाला शहद हो तो देखना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग उसको खा सकते हैं। साथ से क्या पता खाएंगे कि नहीं, लेकिन Minecraft में है तो खा ही पाएंगे ना। खटाखट से 2-3 ट्री और मैं माइन कर देता हूँ, फिर निकल जाते हैं हम लोग थोड़े आगे, क्योंकि मेरे को चाहिए थी सैपलिंग। एक सैपलिंग मिल जाती है, उसको उठा लेता हूँ मैं। उसके बाद मैं थोड़े आगे जाता हूँ, क्योंकि अभी हम लोग को रात होने से पहले बेड बनाना पड़ेगा। तो 2 काऊ मिलती हैं, उनको मैं मारता हूँ, तभी मेरा एक हार्ट चला जाता है। एक काऊ को मार देता हूँ, ऊपर आके एक काऊ और थी तो उसको और मारना पड़ेगा। रुक जा भाई, एक और, वे रुक जा काऊ, इसको रोकते हैं भाई, मारना पड़ेगा, भाग रही है तो। तो इस काऊ को भी मैं मार ही देता हूँ। इसको मारने के बाद अभी हम लोग निकलने वाले हैं एक ऐसे बेस की तरफ जहाँ पर हम लोग को बेड बनाना है पहले तो। फिर एक थोड़ा सा ऐसी जगह देखेंगे जहाँ पर हम लोग रहें, घर बनाएंगे बहुत ही अच्छा वाला, आर्मर वगैरह बनाएंगे, क्योंकि अभी हम लोग को इस वीडियो में आयरन का आर्मर भी बनाना है। तो वो तो बहुत ख़तरनाक चीज़ है, उसके लिए बहुत ज़्यादा माइनिंग करनी पड़ेगी मेरे को। तो फिर मैं निकल जाता हूँ आगे, चिकन मिलती है उसको मैं मारता हूँ, फिर थोड़े और आगे जाता हूँ तो मेरे को एक छोटी सी केव मिल जाती है जहाँ से हम लोग टूल्स में अपग्रेड हो सकते थे। तो फिर मैं खटाखट से उन पत्थर्स को माइन करने लगता हूँ।
तो जितने ब्लॉक्स मेरे को लगे उतने तो बनाने ही पड़ेंगे, क्योंकि एक पिकैक्स बना लेंगे, एक शॉर्ट वगैरह जो कुछ भी रहे सब कुछ बनाना ही पड़ेगा। तो खटाखट से बहुत देर तक माइनिंग करता हूँ, फिर मैं एक शॉर्ट बनाता हूँ, एक एक्स बनाता हूँ, लकड़ियाँ ख़त्म। तो फिर हम लोग स्टिक बना लेते हैं। स्टिक बना के एक पिकैक्स बना लेता हूँ। इतना सब सामान लेने के बाद लकड़ी के जो आइटम थे, जो भी टूल्स थे, उनको मैं फेंक देता हूँ। वुड वाले जो टूल्स रहते हैं उनको फेंकने के बाद अभी मेरे पास अच्छे वाले स्टोन के वो आ गए थे टूल्स, तो उनको लेने के बाद मैं खटाखट से दो तीन ब्लॉक्स और माइनिंग कर लेता हूँ। उनको माइनिंग करते करते मैं सोच रहा था कि अभी हम लोग को बेड की ज़रूरत है, तो मैं आगे बढ़ता हूँ। तभी मेरे को ये, ये दिख जाते हैं, इनसे क्या बोलते भाई मेरे को तो नहीं पता, लेकिन इनसे तरबूज बोलते हैं। तो उनको उठा के मैं निकल जाता हूँ आगे। तभी मेरे को दिखता है न्यू बायोम, जो कि बहुत रेयर होता है, मतलब 1.20 में जो आया है वही वाला। तो उसकी मैं खटाखट से लकड़ियाँ लेने लगता हूँ, क्योंकि मेरे को ज़रूरत थी सैपलिंग की, जिससे हम लोग बहुत ही ज़्यादा पेड़ उगा के कुछ अच्छी ज़्यादा लकड़ियाँ ले सकें। तो खटाखट से वुड कलेक्ट कर लेता हूँ, पेड़ उठा लेते हैं एक सैपलिंग। उसके बाद फिर मैं पेड़ को माइनिंग करता रहता हूँ। उसके बाद थोड़ी बहुत पत्तियाँ भी ले लेते हैं, यहाँ पर जो फूल लगे हुए थे नीचे, तो मेरे पास बहुत ही ज़्यादा इन्वेंट्री भर चुकी थी। फिर मैं निकल जाता हूँ एक सैपलिंग और की, जिसको उठा लेंगे, रुको। इसको लेने के बाद मैं निकल जाता हूँ आगे, जहाँ पर मैं देखता हूँ कि बहुत ही बड़ा बायोम है। तो उसके बाद मेरे को चिकन दिख जाते हैं, तो उनको मैं मारूंगा भी, क्योंकि देखो खाने के लिए कुछ तो ज़रूरत पड़ेगी ना। इसको मारता है एक और, इसको भी मार देता हूँ भाई, क्योंकि देखो अभी मेरे को बेड बनाना है और एक बेस। इस चिकन को मारता हूँ, मतलब यहाँ पे जो चिकन बहुत ज़्यादा स्पॉन हो रही थी, क्या पता क्यों, मतलब बहुत ज़्यादा मिली। फिर मेरे को एक बेस बहुत सही दिखा, तो वहाँ पर मैं आके एक बकरी को मारता हूँ, क्योंकि इससे हम लोग बेड बना सकते थे। फिर क्राफ्टिंग टेबल लगाता हूँ और सोच रहा था कि अभी मैं चेस्ट बना लूँ, उनमें जितना भी कुछ कचरा कूड़ा वगैरह जो कुछ भी मैं लेके आऊँ, रेयर आइटम्स, रेयर तो वैसे कुछ था ही नहीं। एक फर्नेस और बना लेते हैं, उसका अंदर इन सबको मैं लगा के उसमें सामान डाल दूँगा। पहले तो हम लोग चेस्ट लगाते दो, चेस्ट लगा के उसमें मैं सारा आइटम आइटम भर देता हूँ। सामान रखने के बाद एक फर्नेस, उसमें हम लोग कुछ स्मेल्ट कर लेते हैं, जैसे खाने के लिए। फिर मैं थोड़ा बहुत सामान स्मेल्ट कर लेता हूँ। एक सैपलिंग थी तो उसको मैं लगा देता हूँ, और मेरे को दिख जाती है भाई बहुत ख़तरनाक वाली काऊ, मतलब जो सेप रहती है ना, मतलब वही यार बकरी। तो उससे हम लोग बहुत ही ख़तरनाक वाली ऊन मिली मेरे को, लेकिन मेरे को सफ़ेद की ज़रूरत थी, जिससे हम लोग बेड नहीं बना सकते थे। फिर मैं थोड़ा बहुत खाने के लिए ले लेता हूँ, क्योंकि मेरे हंगर बार बहुत ज़्यादा कम हो गए थे। तो उनको खाने के बाद मेरे को अभी मेरे पास कुछ ज़्यादा काम तो नहीं है, लेकिन हम लोग को शायद से माइनिंग पर निकल जाना चाहिए, क्योंकि देखो मेरे पास अभी आयरन का आर्मर बनाना पड़ेगा, नहीं तो हम लोग को मॉब्स तो ऐसे ही मारते रहेंगे।
फिर मैं खटाखट से थोड़ी बहुत माइनिंग करने निकल जाता हूँ। तो हम लोग को जाना इतने नीचे जहाँ पर हम लोग को आयरन मिले, तो मेरे को मतलब आयरन मिल जाए। तो हम लोग को कॉपर तो ऊपर ही दिख गया है, इसकी मेरे को ज़रूरत नहीं रहती, लेकिन हम लोग माइनिंग कर रहे थे, जो कुछ आएगा उसको माइनिंग करते जाएंगे। तो खटाखट से मैं थोड़े नीचे जाता हूँ, क्योंकि यहाँ पे स्टोन ही स्टोन मिल रहे थे मेरे को अभी। तो थोड़े ब्लॉक्स और माइन किए मैंने, तो मेरे को मिल जाता है कोल, शायद से दो हैं। तो उन कोल को मैं जितना भी कोल था उसको निकाल लेता हूँ, क्योंकि इसकी हम लोग को बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली थी। क्योंकि इससे तो हम लोग टॉर्चेस बनाएंगे, जिससे हम लोग को अच्छी माइनिंग करने में मज़ा आ जाएगा। तो मैं खटाखट से मेरे पास जितने कोल थे उनसे मैं अभी तो फ़िलहाल के लिए थोड़ी सी टॉर्चेस बना लेता हूँ और दो कोल और उठा लेता हूँ यहाँ से। फिर मैं निकल जाता हूँ थोड़े आगे, क्योंकि अभी देखो मेरे को बहुत ज़्यादा माइनिंग करनी है, क्योंकि आयरन मेरे को बत्तीस आयरन लगने वाले हैं, जिससे हम लोग टोटल सारे आर्मर्स और tools वगैरह बना लेंगे। और बाल्टी वगैरह भी बनानी है तो थोड़े ज़्यादा आयरन लग जाएंगे, मतलब पच्चीस मतलब पैंतीस आयरन में काम हो जाएगा, थर्टी फाइव आयरन लगने वाले थे। तो मैं खटाखट से माइनिंग करने लगता हूँ, क्योंकि अभी मेरे को ज़रूरत थी आयरन की, तो मैं माइनिंग करता जाता हूँ। और हाँ, अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया वीडियो को तो लाइक कर देना, और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना यार, क्योंकि इस सीरीज़ को हम लोग एंडर ड्रैगन के किल तक ले जाने वाले हैं और बहुत ही अच्छा घर का बेस बनाएंगे, मतलब घर बनाएंगे और फार्म वगैरह भी बनाएंगे। तो खटाखट से मैं थोड़े आगे बढ़ता हूँ, मतलब बहुत नीचे पहुँच गया था, मेरी टॉर्चेस भी ख़त्म हो गई, तो मैं टॉर्चेस फिर से बना लेता हूँ, क्योंकि टॉर्चेस बना तो कुछ काम होता ही नहीं है। तो मैं बना लेता हूँ इनको खटाखट से। सिक्सटी एट बन रही है भाई, बहुत ज़्यादा हो रही हैं। तो मैं बना लेता हूँ, वो भी बनाता जाता हूँ, देखते कितनी बना लेते, बत्तीस चालीस, इतने में काम हो जाएगा क्या। इनको बनाने के बाद मैं यहाँ पे क्राफ्टिंग टेबल लगा देता हूँ, उससे बना लेते हैं हम लोग एक पिकैक्स और। तो मैं तीन पिकैक्स और बना लेता हूँ, जिससे हम लोग अच्छी वाली माइनिंग कर सकें। मुझे बहुत देर हो गई थी माइनिंग करते करते, और मेरे को अभी बहुत ही कम आयरन मिल पाए थे, क्योंकि अभी हम लोग को और भी ज़्यादा नीचे जाना पड़ेगा तब शायद से आयरन मिल पाए। फिर मैं माइनिंग करते करते और नीचे जाता हूँ, तभी मेरे को एक और आयरन दिख जाता है, शायद से दो थे, तो मैं इनको माइन करके निकाल लेता हूँ, क्योंकि क्या पता मेरी किस्मत कितनी अच्छी थी कि मेरे को दो दो तीन तीन चार आयरन ही मिल रहे थे, कभी दस बारह का मेरे को पूरा का पूरा स्टैक मिला ही नहीं। तो मैं फिर से माइनिंग करता रहता हूँ, क्योंकि अभी मेरे को ज़रूरत थी बत्तीस आयरन की, मतलब चालीस आयरन तो लेके जाना पड़ेगा, तब हमारा पूरा आयरन कंप्लीट हो पाएगा। मतलब आर्मर वगैरह जो कुछ भी tools रहते हैं उन सबको मैं अपग्रेड करके बना पाऊँगा। फिर मैं सोच तो यही रहा था कि अभी इतने ही आयरन को लेके चला जाऊँ, लेकिन अभी मैंने सोचा कि हम लोग आ गए हैं बहुत नीचे। देखो फिर उसका बाद ऐसा एरिया था जहाँ पर कोई चीज़ मिलती ही नहीं है, और यहाँ पर मॉब्स की आवाज़ तो आ ही रही थी। तभी मैंने नीचे देखा तो भाई यहाँ पर तो मेरे को कुछ देखा कि यहाँ पर एक मकड़ी थी, मतलब मॉब्स जो रहते हैं ना, यहाँ पर बहुत बड़ी केव भी हो सकती है जहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़ॉम्बीज़ हो सकते हैं।
तो मेरे मैं खटाखट से और नीचे जाता हूँ कि अभी यहाँ पे हम लोग केव में गिर ना पाएँ और देख कर माइनिंग करनी पड़ेगी, क्योंकि क्रीपर वगैरह यहाँ पर फट सकते थे। उसके बाद मैं खटाखट से नीचे जाता हूँ, माइनिंग करता रहता हूँ और माइनिंग करता हूँ, जिससे हम लोग को कुछ अच्छा आइटम मिले। और तभी मेरे को एक आयरन और दिख जाता है। सात से चार पाँच आयरन फिर से हों, मतलब बहुत ज़्यादा हों तो और अच्छी बात है। यहाँ पे माइनिंग किया, एक आयरन मिला, फिर उसके बाद एक और दिखा तो उसको भी माइन कर लेते हैं। उसको माइन करने के बाद दो और दिख जाते हैं, उनको भी माइन कर लेता हूँ। मतलब यहाँ पे हम लोग को आठ से छः सात आयरन मिल गए होंगे। तो इतना सब एरिया को मैं फिर से भर देता हूँ, जिससे हमारी माइनिंग में कुछ ज़्यादा दिक्कत ना आ पाए, क्योंकि हम लोग नीचे जाकर स्ट्रेट वाली माइनिंग भी करने वाले थे। तो फिर मैं खटाखट से और माइनिंग करता हूँ, जिससे हम लोग नीचे तो बहुत ज़्यादा पहुँच ही गए थे और मेरे को फिर से दो तीन आयरन फिर दिखते हैं, मतलब एक ही था, वैसे दो आयरन थे, तो उनको भी मैं माइनिंग करता हूँ क्योंकि मेरे पास तेरह आयरन हो गए थे। अभी मेरे को ज़रूरत और भी ज़्यादा आयरन की थी। तो जितने भी आयरन दिख रहे हैं छोटे मोटे, मतलब जो भी रहते हैं चार पाँच छः सात या एक दो, उन सबको मैं माइनिंग करता जाता हूँ, क्योंकि अभी हम लोग को ज़रूरत थी बहुत ही ज़्यादा आयरन्स की। और साथ से अगर डायमंड मिल रहा है ना यहाँ पर तो मज़ा ही आ जाएगा यार। मतलब सोचा आप लोगों ने, यहाँ पर अभी डायमंड भी हो सकते हैं, मतलब ऊपर मिलते हैं लेकिन वो लक के ऊपर रहता है। जैसे देखो मेरे को फिर से आयरन मिले, साथ से तीन चार आयरन फिर हों तो मैं यहाँ पे टॉर्च लगाता हूँ। मेरे को एक टॉर्च लगाने के बाद मैं फिर से यहाँ पे खटाखट से माइनिंग करता जाता हूँ, क्योंकि साथ से मेरे को लग रहा था कि हम लोग आज आयरन तो कंप्लीट कर ही लेंगे। मतलब जो हमारा आर्मर था उसके लिए अभी हम लोग कुछ इकतीस आयरन हो गए थे, मतलब इकतीस बहुत ही ज़्यादा होते हैं, मतलब इसमें हमारा आधा से ज़्यादा आर्मर बन जाएगा। फिर मैं फिर से माइनिंग करता हूँ कि अभी मेरे अच्छी किस्मत है, शायद से हम लोग एक स्टैक लेके यहाँ से चले जाएँ। तो मैं खटाखट से फिर माइनिंग करने लग जाता हूँ कि मेरे को कुछ अच्छा आइटम मिले। तभी डर्ट्स बहुत ज़्यादा मिलते हैं तो उनको भी माइन कर लेते हैं और आगे बढ़ जाता हूँ मैं कि यहाँ पर कुछ अच्छा हो यार। फिर वाटर आता है, मतलब इतनी खतरनाक किस्मत कि हम लोग इसके आगे माइनिंग ही नहीं कर सकते। केव वगैरह रहती तो हम लोग इसको एक्सप्लोर कर लेते, लेकिन यहाँ पर तो वाटर है। तो मैं ऊपर वाले रास्ते को जाता हूँ और वहाँ से हम लोग फिर से माइनिंग शुरू कर देंगे। तो यहाँ पे मैं सही लग रहा है, तो यहाँ पे मैं फिर से माइनिंग करता हूँ कि हम लोग को पाँच छः आयरन और भी मिल जाएँ। तो मैं माइनिंग करता जाता हूँ, माइनिंग करता हूँ और ज़्यादा माइनिंग करता रहता हूँ। तभी मेरे को लग रहा था कि यहाँ पे कुछ तो है। फिर से यहाँ पे वाटर आ जाता है, तो हम लोग को ये बहुत ज़्यादा दिक्कत कर रहा था। मतलब यहाँ पे मैं करूँ क्या, मतलब आजू बाजू तालाब ही नहीं है और अंदर इतना ज़्यादा पानी निकल रहा है कि हम लोग माइनिंग ही नहीं कर सकते। फिर मैं सोच रहा था इकतीस है मेरे पास, इनको लेके मैं बाहर आ जाता हूँ, क्योंकि अभी हम लोग इनको स्मेल्ट करके शायद से आयरन का आर्मर बना लें।
तो अब बताता हूँ मैं, तो उसको स्मेल्ट कर लेते हैं। एक और फर्नेस बना लेंगे जिससे हमारा जो आयरन है बहुत ही जल्दी स्मेल्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखते हैं सारा कचरा कूड़ा इसमें फेंक देता हूँ। यहाँ से एक दो फर्नेस और बना लेते हैं। इसको यहाँ पे प्लेस करता हूँ, इसमें मैं आयरन डाल दूँगा अभी आठ बारह जितने भी हैं, तो इकतीस अट्ठाईस हो गए हैं यार, अट्ठाईस का आधे करके इसमें हम लोग डाल देते हैं। साथ से ये भी जल्दी काम करेगा, खटाखट से स्मेल्ट हो जाएंगे। तो हमारा जो आयरन था वो स्मेल्ट हो गया है, मतलब दो और बचे हैं तो इनको भी हम लोग आग दे देते हैं। इनको स्मेल्ट करने के बाद हम लोग हमारा जो आयरन था उसका हम लोग आर्मर बना लेते हैं। तो एक चेस्ट प्लेट, फिर एक पैंट, एक हेलमेट और एक जूते, मतलब इतना सब बनाने के बाद एक शॉर्ट, एक पिकैक्स, और इतने में हमारा जो आयरन था मतलब आर्मर था वो कंप्लीट हो गया। और दो ही आयरन बचे थे तो उससे हम लोग और कुछ नहीं बना सकते थे। तो मैं एक सीट बना लेता हूँ जिससे हम लोग सामने पकड़ सकें। तो उसके लिए पहले प्लैंक्स बनाने पड़ेंगे, तो प्लैंक्स बनाते हैं पहले, और एक आयरन से हम लोग एक सीट बना लेते हैं। तो हमारा जो आर्मर है वो कंप्लीट हो गया है। तो उसके लिए तो मैं बहुत ही ज़्यादा इंतज़ार कर रहा था कि हम लोग अभी माइनिंग बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं, कि हम लोग जल्दी नहीं मर पाएंगे। थोड़ी सेफ्टी हमारे पास हो गई थी। तो फिर मैं निकल जाता हूँ एक बेड की तलाश में, क्योंकि देखो हमारा जो आयरन का आर्मर है वो कंप्लीट हो गया, एक गोल कंप्लीट। अभी बनाना है डायमंड वाला आर्मर और उसको अपग्रेड करके करना है नेदरराइट में। तो फिर मैं निकल जाता हूँ बेड की तलाश में। तभी मैं सोच रहा था कि थोड़े आगे घूमने चलें, क्योंकि मैंने अभी इसकी आगे वाली जगह को तो मैंने अभी देखा ही नहीं है कि यहाँ पर क्या है। तभी मैंने कुछ भी नहीं देखा। उसके बाद मैं निकल जाता हूँ थोड़े ऊपर साइड, शायद से मेरे को बकरियाँ मिल जाएँ और मेरा काम कंप्लीट हो जाए। तभी मैं आगे बढ़ता जाता हूँ, आगे बढ़ता जाता हूँ। तभी मेरे को एक घर दिखा, मतलब यहाँ पर तो विलेज था, तो यहाँ से हम लोग को डायमंड भी मिल सकते हैं और हम लोग बहुत ही अच्छे से हमारे बेस को अच्छे बना सकते हैं। तो मैं एक बकरी को मारने जा रहा था, लेकिन मेरे को बेड ही मिल गया, तो क्या करेंगे उसका। उसके बाद चेस्ट से चार एप्पल लिए, दो सैपलिंग ली और निकल जाते हैं थोड़े आगे वाले घर में, क्योंकि अभी सारे घर को हम लोग लूटा पार्टी करने वाले हैं। देख रहे हो कैरेट कितनी ज़्यादा लगी हैं, गाजर्स और गेहूँ लगा था। तो इन सबको हम लोग उठा लेंगे। यहाँ पे हाथ मारते हैं, रात होने वाली है, हम लोग मर सकते थे किसी भी वक्त, क्योंकि यहाँ पे देखो ज़ॉम्बी भी स्पॉन होंगे अभी। तो हम लोग खटाखट से सो जाते हैं और अभी हम लोग का नेक्स्ट डे हो गया है। तो खटाखट से मैं यहाँ पे जितनी भी कुछ फसल लगी हुई थी उसको भी माइन कर लेता हूँ, क्योंकि अगर ब्लेजर आ जाएंगे तो वो सामान उठाने लगते हैं। खटाखट से मैं कैरेट भी उठा लेता हूँ, क्योंकि इनकी हम लोग खेती करने में काम पड़ेंगी। और हैबल्स रखी थी तो एक हम लोग हुड बना के उसको भी माइन कर लेंगे, मतलब कुदारी यार। इसको बनाने के बाद तो खटाखट से इस क्राफ्टिंग टेबल को ले लेता हूँ। पहले तो लेना पड़ेगा ना भाई, इसको काट लेते हैं। इसको लेने के बाद देखो अभी हम लोग खटाखट से इनको हैबल्स को उठा लेते हैं, क्योंकि ये तो बहुत ज़्यादा रहती हैं विलेज में, तो शायद से हम लोग को बहुत ज़्यादा स्टैक्स मिल जाए इनके।
फिर मैं ब्लेजर्स के पास चला जाता हूँ क्योंकि उन्हीं का माल मेरे को उन्हीं को बेचना है, लेकिन ये तो माल समेटने लगे थे यार। फिर मैंने देखा कि भाई ये कुछ अच्छा ट्रेड करें, लेकिन आयरन गोलम मेरे पास आ रहा था। अगर इनको गलती से भी हाथ लग गया तो आयरन गोलम मेरे को उठा उठा के पटकेगा। तो फिर मैं देखता हूँ कि बाईस में एक अमरेल्ड दे रहे हैं, भाई बहुत महंगा दे रहे हो यार तुम तो। इसको देखते हैं भाई शायद से अच्छा दे, मतलब सस्ता। तो, तो बाईस गेहूँ में एक अमरेल्ड, मतलब ये भी बहुत ही खतरनाक महंगा वाला ब्लेजर था यार। उसके बाद मैं देखने लगता हूँ घरों में शायद से कुछ अच्छा आइटम्स ये लोग छुपा के रखे हों। इस घर में भी अबे नल्ला ब्लेजर सो रहा है, मतलब ये तो मेरे ही जैसा है यार, मैं भी सोता ही रहता हूँ। फिर उसके बाद मैं एक और खेत में देखता हूँ कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा पोटैटो लगे थे, तो उन आलू को मैं उठाता हूँ क्योंकि इनकी ज़रूरत हम लोग को आगे चल के पड़ने वाली थी। और गेहूँ को भी उठा लेते हैं जिससे हम लोग अमरेड ले सकें। उसके बाद मैं आगे निकल जाता हूँ क्योंकि अभी हम लोग डायमंड की तलाश में थे, शायद से कुछ मतलब डायमंड नहीं तो कुछ ओपी आइटम यार, यहाँ से अच्छा सा ब्लेजर्स मिल जाए या फिर लाइब्रेरी मिल जाए जहाँ से हम लोग बुक्स लेके घर पे ले जा सकें और अच्छी वाली इंचेंटमेंट्स कर सकें बाद में। उसके बाद मैं एक दो घर और ढूंढने लगता हूँ क्योंकि मेरे को तो ज़रूरत थी कुछ अच्छा आइटम। लेकिन भाई तो गरीब विलेजर्स थे यार, इनके घर में तो कुछ होता ही नहीं है। एक बेड की जगह थी जहाँ पे लोग सो जाते होंगे मस्त आके, और ये तो कुछ करते ही नहीं। यहाँ पे मैं आ चुका शायद से गेट खुला हुआ है, यहाँ पे घूम के गया ना मैं, मेरे को लग रहा है इसमें देखते हैं अभी ऐसा ही होगा। हाँ यहाँ पे मैं आ गया, तो मैं पीछे चलता हूँ, फिर से नीचे वाले घर में देखना पड़ेगा शायद से इसमें कुछ अच्छा हो। तो वैसे ही मेरे को यहाँ पे एक लाइब्रेरी मिल जाती है जो कि छोटी सी थी, लेकिन इससे हम लोग को बहुत कुछ अच्छा आइटम मिल सकता था, जैसे तीन तीन छः तीन और तीन और। तो मेरे को बहुत ज़्यादा बुक मिली यहाँ से। ऊपर जाके देखा तो चेस्ट वगैरह कुछ है ही नहीं भाई, गरीब लोग हैं साले। अब ये क्या हो रहा है। उसके बाद मैं थोड़े आगे निकल जाता हूँ, शायद से इस विलेजर्स में और घर हों, लेकिन यहाँ पे तो ये विलेज ख़त्म ही हो गया, ये तो टट्टी था भाई। इसके बाद मेरे को थोड़ा कोल मिल जाता है तो कोल को ले लेते हैं क्योंकि इसकी ज़रूरत तो हम लोग को बहुत ज़्यादा पड़ेगी। माइनिंग करते करते मेरे को आयरन मिला, तो चार पांच आयरन भी मिल जाते हैं, मतलब बिल्कुल नीचे ही यार, ये तो बहुत ही अच्छी किस्मत थी। उसके बाद मैं आगे निकल जाता हूँ क्योंकि हम लोग को ज़रूरत थी बाल्टी बनाने की, और आयरन गोलम को हम लोग मारने नहीं वाले यार, तीन आयरन की वजह से हम लोग आयरन गोलम को थोड़ी ना मार देंगे। उसके बाद मैं देखता हूँ कि ये तो बहुत महंगा सामान बेच रहा है, मतलब ले रहा है। उसके बाद मैं बाहर निकल जाता हूँ और थोड़ा और मेरे को कोल दिख जाता है तो उसको भी मैं ले लेता हूँ, तीन चार पाँच छः जितना भी होगा उसको हम लोग ले लेंगे। तो मेरे को यहाँ से मिला चार कोल। मैं इसमें से निकल जाता हूँ। फिर ऊपर जाके मैं सोच रहा था कि ये ब्लेज़र खड़ा हुआ है, अगर ये सस्ते दाम पे कुछ अच्छा आइटम दे दे तो हम लोग इससे कुछ अच्छा ले लें, मतलब अमरेड ले लें यार, क्योंकि पेड़ वगैरह की हम लोग सैपलिंग उससे ख़रीद सकते हैं जो ट्रेज़र आते हैं उनसे।
तो अब इसके पास देखते हैं, इसका खेत खाली डला हुआ था, तो ये बीच में एक अमरेल्ड दे रहा था, तो उससे भी मैं चार पाँच ले लेता हूँ, क्योंकि देखो अभी मेरे पास हैवल्स डली है, उसका कुछ काम ही नहीं है। तो उससे हम लोग पहले तो गेहूँ वाला वो बना लेते हैं। तो नो नो बहुत ज़्यादा बन रहा है यार, तो मैं इनको बना लेता हूँ। सात से दस बारह ही अमरेड मिल जाए वही बहुत रहेंगे। तो इसे मैं खटाखट से ट्रेड करता हूँ। एक दो तीन चार हो गए, और देखते हैं पाँच छः सात, सात ही मिल रहा है यार, बहुत कम मिले। तो सात अमरेड लेके मैं निकल जाता हूँ आगे के साइड, मतलब घर पे यार। यहाँ पे तो कुछ बचा ही नहीं इस विलेज में लूटने के लिए। हम लोग यहाँ पे बाद में आएंगे, जिससे हम लोग यहाँ से विलेजर्स ले जा सकते हैं। और आयरन गोला हमारा खुद का ही स्पॉन होगा, तो हम लोग एक आयरन फार्म भी बना लेंगे, जिससे माइनिंग की झंझट ख़त्म। तो हम लोग पहले तो आयरन को स्मेल्ट कर लेता हूँ, क्योंकि हम लोग अभी एक बाल्टी बना लेंगे, जिससे हमारा आयरन का जो भी सामान है वो कंप्लीट हो जाएगा। और जो भी सामान लाए तो उसको मैं रख देता हूँ इस चेस्ट के अंदर, और चारों जगह में मैं टॉर्चेस प्लेस कर देता हूँ। फिर मैं सारी जगह मैं टॉर्चेस लगाता हूँ, क्योंकि यहाँ पे मॉब्स स्पॉन ना हो पाएँ और हम लोग आराम से सो सकें जब तक हमारा बेड नहीं बन जाता। तो खटाखट से जितने भी मेरे पास टॉर्चेस थे उनको लगाता हूँ, एक बेड लगा के उस पर हाथ मार देता हूँ, और हमारा आयरन बन चुका था। तो आयरन लेने के बाद हम लोग अभी एक बाल्टी बना लेते हैं, जिसकी मेरे को बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है फसल लगाने के लिए। तो कहाँ पे गई बाल्टी? तो बाल्टी में भी हम लोग को पानी भरना है, तो पानी भरने के लिए चलते हैं। और हाँ, अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना प्लीज़ से, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर देना, और बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि मेरी जो भी ख़तरनाक वीडियो आएगी तो आप लोग को सबसे पहले देखने के लिए मिल जाएगी। क्योंकि इस सीरीज़ को हम लोग पूरा ख़त्म करने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।